ही हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक अलग तरह की karele Ki recipe, जिसे आप बनाने में भी इंटरेस्ट लेंगे और खाने में भी इंटरेस्ट लेंगे। तो करेला बहुत ही हेल्दी होता है और ख़ास तौर पर बारिश के मौसम में इसके खाने के फ़ायदे अलग ही हैं। ज़्यादातर लोगों को इसके कड़वेपन की वजह से ये सब्ज़ी पसंद नहीं होती है, इसी वजह से बच्चे भी खाना इसे पसंद नहीं करते हैं। लेकिन मैं आज अलग तरह की इसकी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे बड़े तो बड़े बच्चे भी खाना पसंद करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इस रेसिपी को बनाना। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम करेले ले लिए हैं। ये स्मॉल साइज़ के 6 करेले हैं। अब इन्हें हमें अच्छी तरह से छील लेना होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं किस तरह से इसे छील रही हूँ। तो मैंने सारे करेलों को छील लिया है। अब मैं इन्हें गोल और पतले आकार में कट कर लूँगी। तो मैंने सारे करेले काट लिए हैं। अब मैं इन्हें एक छोटे बर्तन में ट्रांसफ़र करूँगी। यहाँ पर इसकी कड़वाहट को कम करने के लिए मैं इसमें आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ। नमक डालने के बाद हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है हाथों से। मिक्स करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। जैसा कि आप अभी देख रहे होंगे मैंने बहुत थोड़ा सा पानी ऐड किया है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और आधे घंटे के लिए इसे हमें ऐसे ही छोड़ देना है। मैंने यहाँ पर एक मुट्ठी चना दाल लिया है, इसे मैंने 1 घंटे के लिए भिगा दिया है। यहाँ पर मैंने 5 मीडियम साइज़ की प्याज लेकर उन्हें लंबे आकार में कट कर लिया। एक हरी मिर्ची ले ली है, उसे भी बारीक कट करके रख लिया है। अब हम यहाँ पर एक मसाला यूज़ करने जा रहे हैं जो कि करेले में 4 चांद लगा देगा। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ी इलायची और 2 लौंग ले लिया है। हमें इन्हें हल्का सा तवे पे, गरम तवे पे छोड़ देना है, ये हल्का सा रोस्ट हो जाए। जब हल्का सा धुआं निकलने लगे तो आप समझ जाइए कि हमारा जो मसाला है वो अच्छी तरह से सौटे हो चुका है। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे और इसे बारीक सा पाउडर बना लेंगे। या ये इसे या तो आप पत्थर पर पीस लीजिए या तो आपके पास जो भी होगा इसे बारीक कर लीजिए। और फिर मैंने, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो करेले छोड़े थे नमक डालकर, अब हमें इन्हें निचोड़ निचोड़ कर 2-3 पानी से अच्छी तरह से धो लेना है।
तो आप देख सकते हैं मैंने करेले धोकर ले लिए हैं। अब हमें गैस का फ्लेम ऑन करना है और एक कढ़ाई रख देना है। उसके बाद हमें एक बड़ा चम्मच कढ़ाई में ऑयल ऐड करना है। उसके बाद मैं इसमें प्याज और हरी मिर्च डालूंगी जो हमने कट करके रख ली थी। प्याज और हरी मिर्च ऐड करने के बाद मैं इसमें करेले ऐड कर दूंगी जो हमने धोकर ले लिए थे। उसके बाद मैं इसमें चना दाल ऐड कर दूंगी। आप चाहें तो चना दाल बाद में भी ऐड कर सकते हैं, 5-6 मिनट बाद जब करेला और प्याज थोड़ा सा पक जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पर मसाला ऐड किया जो मैंने बारीक सा बना लिया था पाउडर, वो मसाला मैंने ऐड किया। उसके बाद में हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और अगर आप चाहते हैं दाल को सॉफ्ट रखना तो आप 5-6 मिनट बाद ही चना दाल को ऐड करें। मुझे थोड़ा सा क्रिस्पी पसंद है तो मैंने पहले ही ऐड कर दिया है। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ। नमक हमें थोड़ा ही डालना है, नमक का ख़ास ख्याल रखें क्योंकि हमने करेले नमक में वॉश किए हैं इस वजह से। तो मैंने यहाँ पर ढक कर रख दिया है। 5 से 6 मिनट के बाद हमें इसे ओपन करना है, मीडियम आंच से हटाते हुए। हमें इसे मीडियम और हाई आंच पर पकाना है। 3-4 बार हमें ऐसे ही करना है, बंद करना है और खोलकर देखना है ताकि करेले अच्छी तरह से हमारे पक जाएं, ये जले ना बिल्कुल ही। और आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा कलर आ गया है, ब्राउन कलर आ गया है, देख सकते हैं आप यहाँ पर। तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे सुबह के नाश्ते में पराठे के साथ खा सकते हैं और लंच में भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। आप इसे बच्चों को ज़रूर बना के दीजिए, बच्चों को ये बहुत ही पसंद आएगा, ट्रस्ट मी। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you so much for watching. Take care, bye bye.